Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all are doing well. आज की इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं five important concepts from five questions. Five questions की हेल्प से हम फाइव डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स समझने वाले हैं एंड ये सारे ही concepts multiple times repeated concepts हैं एंड जो क्वेश्चंस हैं वो दिसंबर 2023 एग्जाम से लिए गए हैं। तो आज की ये छोटी सी वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है because ये जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं इनको अलग-अलग तरीके से मॉडिफाई करके काफ़ी बार पूछा जा चुका है। And this is something about me. आप लोग Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हो, हम वहाँ पर क्विज प्रैक्टिस करते हैं। उसके साथ ही जो भी इंपॉर्टेंट updates होती हैं आपके एग्जाम से रिलेटेड, पीएचडी एंट्रेंस से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड, मैं वहाँ आप लोगों को शेयर करती रहती हूँ। एंड आज की वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलना। Now without wasting time start करते हैं अपने आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। If southeast becomes east and northwest becomes west and all other directions are changed in the same manner, then what will be the direction for north? Direction वाले questions आप लोगों के सामने जब भी आएँ, और मोस्टली डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस आते ही हैं, उसके लिए आपको डायरेक्शन का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। अगर आप लोगों ने डायरेक्शन वाली मेरी वीडियो नहीं देखी है तो mathematical Reasoning के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर आप लोग देख लेना। उस एक वीडियो को देखने से डायरेक्शन का कोई भी क्वेश्चन आता है आप लोगों का कभी भी गलत नहीं होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि फोर मेन डायरेक्शंस कौन सी होती हैं एंड कौन सी होती हैं फोर सब डायरेक्शंस। तो मेन डायरेक्शंस होती हैं आपके राइट हैंड साइड पर होता है east and left hand side पर होता है वेस्ट, ऊपर आता है नॉर्थ एंड नीचे आता है साउथ। ये होती हैं फोर मेन डायरेक्शंस, जिसके बीच का एंगल होता है नाइन्टी डिग्री। इन चारों के बीच का डायरेक्शन कितना होता है नाइन्टी, एंगल कितना होता है नाइन्टी डिग्री। उसके साथ ही फोर होती हैं सब डायरेक्शंस। सब डायरेक्शंस मतलब ऊपर होता है नॉर्थ ईस्ट, उसके बाद नॉर्थ वेस्ट और नीचे होता है south east and south west. ये होती हैं four sub directions. And four main directions और फोर सब डायरेक्शंस के बीच का क्या एंगल होता है, जैसे ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो इनके बीच कितना एंगल होता है फोर्टी फाइव डिग्री। ठीक है, इसी तरीके से आप किसी भी देख लीजिए, किसी को भी देख लीजिए, साउथ वेस्ट एंड वेस्ट के बीच भी कितना होगा फोर्टी फाइव डिग्री। तो मेन डायरेक्शन और सब डायरेक्शन के बीच जो एंगल होता है वो होता है फोर्टी फाइव डिग्री एंड जो मेन डायरेक्शन और मेन डायरेक्शन के बीच जो एंगल होगा वो होगा नाइन्टी डिग्री। इतना क्लियर हुआ। उसके साथ ही एक होता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन और एक होता है anti clockwise direction. Clockwise direction का मतलब है घड़ी की सीधी दिशा में, जिस तरीके से घड़ी की सुई चलती है, ठीक है, उसी डायरेक्शन में अगर मूव किया जा रहा है इस तरीके से, इसको कहते हैं हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन। और घड़ी की उल्टी दिशा में अगर मूव किया जा रहा है यानी इस तरीके से, तो वो होता है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अब इस क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, पहले हम, अ, सब डायरेक्शंस ड्रॉ कर लेते हैं। ये होगा नॉर्थ ईस्ट, ये होगा नॉर्थ वेस्ट, उसके बाद साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट।
यहाँ पर लिख रहा है साउथ ईस्ट बिकम्स ईस्ट, अगर साउथ ईस्ट ईस्ट बन जाता है यानी साउथ ईस्ट को बना दिया ईस्ट। उसके बाद नॉर्थ वेस्ट बिकम्स वेस्ट, जो नॉर्थ वेस्ट है उसको बना दिया वेस्ट। तो इसको आप देखो क्या पैटर्न फॉलो किया जा रहा है, 45 डिग्री पर मूव हो रहा है और कैसे हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। And all the other directions are changed in the same manner. अगर इसी तरीके से हम सारी डायरेक्शन को चेंज करते हैं तो नॉर्थ क्या बन जाएगा। देखो सारी जो डायरेक्शंस हैं वो 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज अगर मूव करती हैं तो नॉर्थ क्या बनेगा, नॉर्थ है ये और इसको हम 45 डिग्री पर मूव करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, नॉर्थ वेस्ट। ऐसे ही अगर वेस्ट के बारे में पूछा जाता तो वेस्ट क्या बन जाता, साउथ वेस्ट, ठीक है। या साउथ के बारे में पूछा जाता तो वो क्या बन जाता, साउथ ईस्ट। यहाँ पर क्या पूछा गया है, नॉर्थ क्या होगा, तो नॉर्थ क्या होगा, north west, 45 degree anti clockwise. Answer होगा option number 2। So here correct answer will be option number 2, north west. इस डायग्राम की हेल्प से आप लोग और अच्छे से समझ सकते हो। ईस्ट जिधर सूरज निकलता है, वेस्ट जिधर सूरज छिपता है, ठीक है। ईस्ट होगा आपके राइट हैंड साइड में और वेस्ट होगा लेफ्ट हैंड साइड में, ऊपर नॉर्थ एंड नीचे साउथ, और उसके बीच में क्या होगा, ऊपर नॉर्थ ईस्ट और इधर नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। इन दोनों को मिलाकर बनेगा नॉर्थ वेस्ट, इन दोनों को मिलाकर बनेगा नॉर्थ ईस्ट। इस तरीके से आप याद रख सकते हो। और नीचे साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट, ठीक है। आगे देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, बाइनरी एंड डेसिमल डिजिट से रिलेटेड। स्टेटमेंट वन कहता है 167 decimal is equal to 10100111 decimal. क्या 167 जो डेसिमल नंबर है उसका बाइनरी इक्विवेलेंट ये होता है? सेकंड स्टेटमेंट कहता है 11010110 जो बाइनरी नंबर है उसका डेसिमल 214 होता है। तो इसको आपको सॉल्व करना होगा, तभी आपको पता चलेगा कि स्टेटमेंट वन एंड स्टेटमेंट टू में से कौन सा ठीक है एंड कौन सा गलत है या कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको पता होना चाहिए कि डेसिमल को बाइनरी में हम कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले देख लेते हैं इसका तरीका, ठीक है, बाद में हम आंसर पर आएंगे। जैसे 167 है, 167 को अगर आपको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, 160, सॉरी बाइनरी में कन्वर्ट करना है, उसके लिए आपको क्या करना होगा, 167 को 2 से डिवाइड करना होगा। जब आप 167 को 2 से डिवाइड करोगे तो क्या होगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन एंड टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है। कितना बचा रिमाइंडर, रिमाइंडर लिखोगे आप यहाँ पर 1। उसके बाद टू फोर ज़ा एट एंड टू वन ज़ा टू, कितना रिमाइंडर बचा 1, 1 को लिखेंगे हम यहाँ पर। उसके बाद टू टू ज़ा फोर एंड उसके बाद यहाँ पर, यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा और ये 1 आ जाएगा यहाँ पर रिमाइंडर, पूरा पूरा कट होना चाहिए। उसके बाद टू वन ज़ा टू और ये ज़ीरो एज इट इज़ आ जाएगा, यहाँ पर भी रिमाइंडर, रिमाइंडर कितना बचेगा ज़ीरो। उसके बाद टू फाइव ज़ा टेन, पूरा कट हो गया तो ये आ गया ज़ीरो। उसके बाद क्या होगा, टू टू ज़ा फोर और रिमाइंडर कितना बचा वन। उसके बाद टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर कितना बचा ज़ीरो, ठीक है। और ये वन हम एज इट इज़ यहाँ पर लिख देते हैं।
और इसमें आपको क्या चीज़ याद रखनी है कि इसमें हमेशा एंटी क्लॉकवाइज चला जाता है, ऊपर की साइड में आपको चलना है और ऊपर की साइड में जब आप चलकर आंसर लिखोगे तो क्या हो जाएगा, one zero one zero zero one one one. देखो क्या क्वेश्चन में भी यही लिखा हुआ था, एक बार चेक कर लेते हैं। क्वेश्चन में भी यही लिखा हुआ था one zero one zero zero one one one, ठीक है। और यहाँ पर भी क्या है, one zero one zero zero one one one, ये क्या होगा वन सिक्सटी सेवन डेसिमल का बाइनरी इक्विवेलेंट। उसके बाद हम देखते हैं सेकंड, सेकंड वाले में क्या है टू वन फोर, इसका अगर आप बाइनरी, इसका आप बाइनरी अगर निकालते हो तो आपको क्या करना होगा, टू से ही आपको डिवाइड करना होगा। जब आप टू से डिवाइड करोगे तो क्या होगा, टू वन ज़ा टू, उसके बाद पूरा कट हो गया तो ज़ीरो, उसके बाद टू सेवन ज़ा फोर्टीन, रिमाइंडर कितना बचा ज़ीरो, उसके बाद टू फाइव ज़ा टेन एंड टू थ्री ज़ा सिक्स, रिमाइंडर वन, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर वन, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, ज़ीरो, रिमाइंडर, और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व तो रिमाइंडर वन, उसके बाद टू थ्री ज़ा सिक्स तो यहाँ पर क्या आएगा ज़ीरो रिमाइंडर, उसके बाद टू वन ज़ा टू तो रिमाइंडर कितना बचा वन, उसके बाद इस वन को हम एज इट इज़ लिख देंगे। एंड हमेशा ऊपर की तरफ इसको लिखा जाता है, जो भी रिमाइंडर होता है आपको नीचे से ऊपर की तरफ उसको लिखना है। जब आप नीचे से ऊपर की तरफ इसको लिखोगे तो क्या आंसर होगा one one zero one zero one one zero, ये क्या हो जाएगा टू वन फोर डेसिमल का बाइनरी इक्विवेलेंट। और यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था, इसीलिए उस क्वेश्चन में आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, क्योंकि जो यहाँ पर लिखा हुआ है वो हम प्रूव कर चुके हैं। So answer will be option number one, both statement one and statement two are true. तो जब भी आपको डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो सबसे पहले तो याद रखना है कि ये ऊपर की दिशा में आपको लिखना होता है, यानी नीचे से ऊपर की तरफ आपको लिखना होता है किसको, रिमाइंडर को। और जो भी डेसिमल नंबर है उसको डिवाइड करना होता है दो से, दो से डिवाइड करते जाइए, जो जो रिमाइंडर बचता जाए उसको आगे लिखते जाइए और उसको उल्टी दिशा में आपको लिखना है नीचे से ऊपर, ठीक है। हर क्वेश्चन में यही होता है, डेसिमल को जब भी बाइनरी में कन्वर्ट करना होता है तो यही मेथड फॉलो होता है। तो किसी भी तरीके से क्वेश्चन आए आपको इसी मेथड को यूज़ करना है। Next question, which among the following is not a characteristic of closed ended questions in survey research. यहाँ पर क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस की कौन सी कैरेक्टरिस्टिक नहीं होगी ये पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, they allow unusual responses that the survey researcher may not have contemplated. उसके बाद they are easy for interviewers and और respondents to complete, they reduce the possibility of variability in the recording of answers, या फिर there is loss of spontaneity in respondents answers.
तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस क्या होते हैं एंड ओपन एंडेड क्वेश्चंस क्या होते हैं। तो क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस की यहाँ पर बात हो रही है। क्लोज एंडेड क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आपको हाँ या ना में आंसर करना होता है, या फिर जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, यानी या तो आपको आंसर करना होता है यस और नो में, या फिर क्या होते हैं जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चंस होते हैं वो होते हैं क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस, जिसमें आपके पास ज़्यादा चांसेस नहीं होते कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने वर्ड्स में अपनी बात कह सकें। आपको जो लिमिटेड ऑप्शंस होते हैं उसी में से चूज़ करना होता है अपना आंसर। तो सर्वे रिसर्च में ज़्यादातर क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस का यूज़ किया जाता है ताकि जो इंटरव्यूअर है या जो सर्वे कर रहा है, जो रिसर्चर है, वो आराम से अपना जो रिस्पोंडेंट्स हैं उन्होंने जो रिस्पॉन्स किया है उसको कंप्लीट कर सके। तो ये वाली बात हो जाती है बिल्कुल सही, ठीक है। सेकंड है they reduce the possibility of variability in the recording of answers. अब जब हर एक रिस्पोंडेंट के पास दो ही ऑप्शन है आंसर करने के लिए, तो आंसर्स में ज़्यादा वेरिएबिलिटी हो ही नहीं सकती कि आपका आंसर अलग है, इनका आंसर अलग है, इनका आंसर अलग है, ऐसा नहीं होता है। जहाँ पर सब्जेक्टिव आंसर्स आपको देने होते हैं, ऐसे टाइप जो क्वेश्चंस होते हैं, वहाँ पर आंसर्स में वेरिएबिलिटी होती है। सब लोगों का दिमाग अलग होता है, थिंकिंग प्रोसेस अलग होता है, तो वहाँ पर आंसर्स में वेरिएबिलिटी ज़्यादा होती है। लेकिन क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस में सबको सेम ऑप्शन दिए जाते हैं और उसी में से आपको चुनना होता है, तो वेरिएबिलिटी के चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है, रिड्यूस हो जाती है पॉसिबिलिटी ऑफ वेरिएबिलिटी, तो ये ऑप्शन भी ठीक हो जाएगा। लास्ट है there is loss of spontaneity in respondents answer, यानी उत्तरदाता के उत्तरों में स्वाभाविकता की कमी होती है। स्वाभाविकता की कमी होती है क्योंकि जो ऑप्शन दिया गया है उनको वही आंसर करना होता है, उसी में से एक चूज़ करना होता है, तो ये भी सही हो जाएगा। लेकिन जो सबसे फर्स्ट वाला है they allow the unusual responses, यानी वे असामान्य प्रत्युत्तरों की अनुमति देते हैं जिनके सर्वेक्षण शोधकर्ता ने अपेक्षा नहीं की है। क्या क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस में या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं तो उसमें क्या ऐसे आंसर दिए जाते हैं जो कि असामान्य हैं या फिर जिसकी अपेक्षा ही नहीं की है रिसर्चर ने, तो ऐसा नहीं होता है। इसीलिए फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वो कट हो जाएगा और आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। अब हम समझ लेते हैं एक बार ओपन एंडेड क्वेश्चंस और क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस क्या होते हैं, क्योंकि बहुत बार इससे क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझना ज़रूरी है। सबसे पहले open ended questions. Open ended questions allow participants to give a free form text answer. Open ended question का मतलब होता है जहाँ पर आप अपनी मर्जी से कितना भी लिख सकते हो, अपनी सोच से, अपनी समझ से, जितना चाहें अपने अकॉर्डिंग आंसर को लिख सकते हो। Open ended questions encourage exploration of a topic. किसी भी टॉपिक के बारे में एक्सप्लोर में हम क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं। तो ओपन एंडेड क्वेश्चंस किस लिए होते हैं, ताकि हम किसी भी चीज़ को, किसी भी टॉपिक को ज़्यादा से ज़्यादा जान पाएँ, ठीक है, ज़्यादा इन डेप्थ हम किसी चीज़ को जान पाएँ। A participant can choose what to share and in how much detail.
Open ended question में एक पार्टिसिपेंट के पास पूरी पूरी अपॉर्चुनिटी होती है, उसको खुद से डिसाइड करना होता है, खुद खुद से चूज़ करना होता है कि क्या उसको बताना है, कितने वर्ड्स में बताना है, कितने डिटेल में बताना है। ये किसके पास होता है चूज़ करने की अपॉर्चुनिटी? पार्टिसिपेंट के पास। ठीक है, participants are encouraged to give a reasoned response rather than a one word answer और अ शॉर्ट फ्रेज। यानी जो पार्टिसिपेंट होता है या जो आंसर दे रहा है वो एक लॉजिकल आंसर देता है, किसके बजाय इसके कि वो वन वर्ड में आंसर अपना कंप्लीट कर दे। ठीक है, उसके पास पूरी अपॉर्चुनिटी होती है कि वो लॉजिकल वे में पूरा रीजन्ड आंसर करे। कुछ एग्जाम्पल इसके हो सकते हैं, जैसे open ended and questions, open ended questions and close ended questions में आप डिफरेंस कर सकते हो इन एग्जाम्पल्स की हेल्प से कि अगर मैं आपसे कहती हूँ व्हाट आर यू थिंकिंग, तो आप ये तो नहीं कहोगे हाँ या ना में जवाब नहीं दोगे, या आपके पास दो या चार ऑप्शंस नहीं हैं, आप जितना चाहें वर्ड्स में एक्सप्लेन कर सकते हो that what you are thinking. ठीक है, या फिर tell me about your last birthday experience, ये भी आप अपनी मर्ज़ी से अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो कि क्या चीज़ आपको मेरे साथ शेयर करनी है, कितनी डिटेल में शेयर करनी है, कितने वर्ड्स में शेयर करनी है। ठीक है, तो वो अपॉर्चुनिटी आपके पास होती है। What do you think about social networking site, आप सोशल नेटवर्किंग साइट्स को कैसा मानते हैं, क्या सोचते हैं आप उसके बारे में, तो इसमें डिटेल में आंसर दिया जाता है। तो ओपन एंडेड क्वेश्चंस को आप कैसे याद रखोगे, जिसमें पार्टिसिपेंट डिटेल में आंसर दे सकते हैं, उनके पास अपॉर्चुनिटी होती है, वो जितना ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हैं उस टॉपिक को और अपनी मर्ज़ी से आंसर दे सकते हैं। अब हम देखते हैं close ended questions. Close ended questions जिसको हम क्लोज्ड क्वेश्चंस भी कहते हैं, ये रेस्ट्रिक्ट करते हैं पार्टिसिपेंट को to one of a limited set of possible answer, यानी सिर्फ और सिर्फ कुछ ही लिमिटेड सेट होते हैं जिसको आंसर करना होता है पार्टिसिपेंट को। Closed questions have a short and limited response, बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड रिस्पॉन्स होते हैं, यस और नो टाइप, या फिर फोर ऑप्शंस दिए जाएंगे या थ्री ऑप्शंस दिए जाएंगे, उसी में से कोई एक चूज़ करना होता है। We often take the form of multiple choice questions, जैसे कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं जैसे आपके UGC NET exam में पूछे जाते हैं, या रेटिंग स्केल हो सकता है जैसे कि लिकर्ट स्केल होता है, फाइव पॉइंट स्केल होता है। ठीक है, rather than open text questions. Open text questions की जगह रेटिंग स्केल हो सकता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हो सकते हैं, यस और नो टाइप वाले क्वेश्चंस हो सकते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे मैं आपसे कहती हूँ कि आप कहाँ रहते हो, तो इसमें आप वन वर्ड में आंसर बता सकते हो, या आपने ग्रेजुएशन में कौन सा सब्जेक्ट लिया था, इसमें भी आप वन वर्ड में आंसर बता सकते हो। ठीक है, in which industry do you work, आप किस इंडस्ट्री में वर्क करते हो, आपका नाम क्या है, आपका जेंडर क्या है, आप कहाँ रहते हो, तो इसमें आप बहुत ज़्यादा आंसर नहीं कर सकते। गांधी जी की डेट ऑफ बर्थ क्या है, ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का जन्म कब हुआ, ये सब क्या होते हैं क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस, जिसमें आपके पास बहुत कुछ बोलने के लिए नहीं होता है, आपको या तो वन वर्ड में आंसर देना होता है या फिर दो या दो से ज़्यादा रिस्पॉन्स में से किसी एक रिस्पॉन्स को चूज़ करना होता है। ये होता है क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चंस।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which one of the following is not a national action plan on climate change, जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं NAPCC। इससे बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं NAPCC। ये कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को समझा चुकी हूँ, बहुत ही इजी ट्रिक की हेल्प से ये सारे के सारे हमने अच्छे से समझे थे। 8 मिशंस होते हैं इसके और हमने बहुत ही अच्छे से इजी ट्रिक से समझे थे। अब यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा NAPCC का पार्ट नहीं है। National solar mission, national mission on Indian ocean, national mission for green India, या फिर मीनियन की जगह ये मिशन होगा, टाइपिंग एरर हो गया है I think, national water mission. तो इसमें से कौन सा होगा जो national action plan on climate change में इंक्लूड नहीं होता है? तो इसका सही आंसर होगा, देखो सोलार मिशन भी होता है, ग्रीन इंडिया भी हमने पढ़ा था, वाटर मिशन भी पढ़ा था, लेकिन इंडियन ओशियन से रिलेटेड कोई भी मिशन नहीं है NAPCC में, इसीलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। अब NAPCC के जो 8 मिशंस हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला है, इसको आपको सीक्वेंस से याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए कि national action plan on climate change में कौन-कौन से मिशंस आते हैं। First national solar mission, second national mission for enhanced energy efficiency, third national water mission. तो देखो इसको आप पूरा किससे कैसे याद रखोगे, ये है सोलार से रिलेटेड, ये है एनर्जी से रिलेटेड, ये है वाटर से रिलेटेड वाटर मिशन, ये एग्रीकल्चर, ये ग्रीन इंडिया, यहाँ सस्टेनेबल हैबिटेट, उसके बाद strategic knowledge for climate change and sustain, sustaining the Himalayan ecosystem. ये हैं 8 मिशंस। इसको याद रखने के लिए मैंने आपको ट्रिक बताई थी कैसे याद रखना है, ध्यान से सुनना। देखो सबसे पहले सुबह में सूरज निकलता है, ठीक है, तो सोलार मिशन। सुबह में सबसे पहले सूरज निकलता है तो सोलार मिशन। उसके बाद जब सूरज की रोशनी आती है तो हमारे अंदर क्या आती है, एनर्जी। जब सूरज की रोशनी, सूर्य का प्रकाश हमें मिलता है तो हमारे अंदर क्या आती है, एनर्जी। जब हमारे अंदर एनर्जी आई तो हम उठे और उठकर हमने क्या किया, पानी पिया, ठीक है। सुबह में सूरज निकला, सूर्य के उदय होने से हमारे अंदर एनर्जी आई और एनर्जी आने की वजह से हमने उठकर पानी पिया। और पानी खुद पीने के साथ साथ हमने जो हमारे पेड़ पौधे थे, एग्रीकल्चर था, उसको भी हमने पानी दिया, ठीक है, खुद भी पानी पिया। उसके बाद जो खेत खलिहान थे उनको भी हमने पानी दिया। अब जब हमने खेतों में पानी दिया तो उसकी वजह से क्या हुआ, हमारा इंडिया ग्रीन हो गया, ठीक है। खेतों में जब हमने पानी दिया तो हमारा इंडिया कैसा हो गया, ग्रीन इंडिया हो गया, चारों तरफ हरियाली छा गई। और चारों तरफ हरियाली छाने की वजह से हमारा हैबिटेट कैसा हो गया, बहुत अच्छा हो गया। तो उसके बाद क्या आएगा, हैबिटेट, कि जब चारों तरफ हरियाली छाई तो हैबिटेट हमारा कैसा हो गया, बहुत अच्छा हो गया। और हैबिटेट अच्छा होने से, ग्रीन इंडिया होने से, एग्रीकल्चर के अच्छा होने से हमारे अंदर क्या हुआ, नॉलेज का संचार हुआ। जब सब कुछ अच्छा होता है तभी तो हमारे अंदर ज्ञान आता है। जब हमारी हेल्थ वेल्थ सब अच्छी होती है तभी तो ज्ञान आता है। तो जब सब कुछ अच्छा हुआ तो हमें ज्ञान की प्राप्ति हुई, और ज्ञान की प्राप्ति होने के बाद हम इतना खुश हुए कि हम खुशी से हिमालय पर चढ़ गए।
इस तरीके से आपको इस ट्रिक से इसको याद रखना है एट मिशंस को। अगर आपको ये कहानी भी याद रहती है तो एन ए पी सी सी के मिशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आपका आप गलत नहीं होगा। हिंदी में भी आप लोग इसको ईजीली पढ़ सकते हो। Next question, in model of teaching A D D I E the letter D D stand for. यहाँ पर जो A D D I E ही है यानी ए डी मॉडल है, इसको हम बेसिकली क्या कहते हैं, टीचिंग मॉडल या फिर इंस्ट्रक्शन मॉडल इसको कहा जाता है। इसमें जो ए डी डी है तो इसमें डी डी की फुल फॉर्म क्या होगी, design and development, development and deployment, या फिर डिज़ाइन एंड डिप्लॉयमेंट, या फिर डेडिकेशन एंड डेवलपमेंट। तो ये एजुकेशन का टॉपिक है, वैसे जिनका सब्जेक्ट एजुकेशन है उसमें आता है, लेकिन पेपर वन में भी इससे क्वेश्चन पूछा गया था एंड ये 2013 का ही पेपर है, उसी में ये पूछा गया था। तो आपको पता होना चाहिए कि ए डी डी आई की फुल फॉर्म क्या होती है। तो ए का मतलब होता है एनालाइज, फिर डिज़ाइन, फिर डेवलप, फिर इम्प्लीमेंट एंड लास्ट वाला इवेलुएट। ठीक है, ये होती है ए डी डी आई की फुल फॉर्म। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, design and develop. D D की फुल फॉर्म क्या होगी, डिज़ाइन एंड डेवलप। ठीक है, option number one will be the correct answer. अब इसको हम समझ लेते हैं। इसको A D D I E model या फिर इंस्ट्रक्शन मॉडल भी कहा जाता है। इसमें सबसे फर्स्ट होता है एनालाइज। एनालाइज का क्या मतलब है, क्योंकि इंस्ट्रक्शन मॉडल है तो इंस्ट्रक्शन करने से पहले जब एक टीचर स्टूडेंट की नीड्स क्या हैं, स्टूडेंट का इंटरेस्ट क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, ये सारी चीज़ों को एनालाइज करता है एक टीचर, तो उसको हम क्या कहेंगे, एनालाइज। तो ये सबसे पहला स्टेप होता है। उसके बाद सेकंड स्टेप होता है डिज़ाइन। जब एक बार आइडेंटिफाई कर लिया टीचर ने कि लर्नर्स की नीड क्या है, उनका इंटरेस्ट क्या है, उनकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है, उसके बाद डिज़ाइन किया जाता है लर्निंग के ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, लर्निंग के आउटकम्स क्या होंगे, ठीक है, कितना किस सब्जेक्ट को टाइम देना है, इन सारी चीज़ों को डिज़ाइन किया जाएगा। थर्ड होता है डेवलप। जब डिज़ाइन कर लिया, डिज़ाइन करने के बाद डेवलप किया जाएगा किसको, टीचिंग मटेरियल को, इंस्ट्रक्शन नोट्स को, स्लाइड्स हो सकता है, इंटरेक्टिव कोर्सेज हो सकते हैं, इन सारी चीज़ों को डेवलप किया जाएगा इन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए जो डिज़ाइन किए गए थे। फोर्थ वन होता है इम्प्लीमेंट। इम्प्लीमेंट का क्या मतलब होता है कि जब टीचर प्रेजेंट करता है मटेरियल लर्नर्स के सामने, जिसमें कि लर्नर्स एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, यानी फाइनली जो चीज़ डिज़ाइन की गई थी और डेवलप की गई थी उसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाता है क्लासरूम में। लास्ट में फाइव होता है इवेलुएट। इवेलुएट का मतलब है कि जो भी टीचर ने ऑब्जर्व किया, जो भी एक्टिविटीज़ की, उनको टीचर इवेलुएट करता है कि टीचिंग कितनी इफेक्टिव रही, कितना लर्निंग के ऑब्जेक्टिव्स या टीचिंग के ऑब्जेक्टिव्स को किस हद तक पूरा किया जा चुका है, इन सारी चीज़ों को इवेलुएट किया जाता है। और इवेलुएट करने के बाद जो फाइंडिंग्स आती हैं उन फाइंडिंग्स के बेस पर मॉडिफाई किया जाता है और उसके बाद फिर से एनालाइज किया जाता है। तो इस तरीके से ये साइक्लिक प्रोसेस में वर्क करता है, analyse, design, develop, implement and evaluate, जिसमें सबसे फर्स्ट होता है एनालाइज। ओके, इसको हम क्या कहते हैं, इंस्ट्रक्शनल मॉडल या फिर टीचिंग मॉडल।
ये पांचों ही concept multiple times repeated concepts थे। आई होप कि आज की ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हुई है इस वीडियो से तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। See you soon in my next video. Thank you so much.